नमस्कार, Future Of India और आप सभी लोगों का स्वागत है। मैं हूं हिमांशु कुमार। इस वीडियो में हम लोग ट्राइडेंट कंपनी के ऊपर चर्चा करेंगे, जानेंगे ट्राइडेंट के अच्छे दिन कब आने वाले हैं, क्योंकि जब से इसने सत्तर रुपये के आसपास का हाई बनाया है तब से तो इसके दिन बुरे ही चल रहे हैं। सबको उम्मीद था कि सत्तर रुपये का हाई बनाने के बाद शेयर प्राइस थ्री डिजिट यानी कि सौ अंक के आंकड़े को पार कर जाएगा, लेकिन अभी हाल फिलहाल के दिनों में यह फिफ्टी के करीब भी जाते हुए नहीं दिख रहा है। इसके ऊपर विस्तार से बात होगी, लेकिन अब इस कंपनी के क्वार्टर टू के नतीजे आए हैं, सितंबर क्वार्टर रिजल्ट आए हैं, उसके बारे में जानेंगे, फिर इसके विशेष पर हिसाब बैठाएंगे कि इसमें हमें आगे करना क्या है, नए लोगों के लिए क्या अपॉर्चुनिटी है, आदि इत्यादि। शुरुआत करते हैं कंपनी के क्वार्टर टू के रिजल्ट से। क्वार्टर टू के रिजल्ट बेहद निराशाजनक आए हैं, लेकिन जैसे कि मैं अपने हर एक वीडियो में बताता हूँ, क्वार्टर के रिजल्ट चाहे वो किसी भी क्वार्टर के रिजल्ट हो, एक साल में एक कंपनी के चार क्वार्टर के रिजल्ट आते हैं। क्वार्टरली रिजल्ट से कंपनी के फ्यूचर डिसाइड नहीं होती। कंपनी का किसी भी कंपनी का जो फ्यूचर डिसाइड होता है वो कंपनी के जिस सेक्टर में काम कर रही है उस सेक्टर, सेक्टोरियल ग्रोथ, कंपनी के फंडामेंटल, कंपनी के मैनेजमेंट, बहुत सारी चीज़ों को मिलाकर डिसाइड होती है। इसलिए सिर्फ क्वार्टरली बेसिस पर कंपनी का फ्यूचर डिसाइड नहीं किया जा सकता। हाँ, लेकिन क्वार्टर के रिजल्ट यदि अच्छे आते हैं तो ये अनुमान लगाया जाता है कि कंपनी आगे की तरफ बेहतर करेगी। फिलहाल इसके ऊपर हम लोग विस्तार से बात करेंगे, लेकिन देखते हैं क्वार्टर टू का रिजल्ट। अभी सितंबर क्वार्टर के जो रिजल्ट आए हैं उसमें कंपनी का रेवेन्यू पिछले साल के जो क्वार्टर टू का रिजल्ट आया था उससे कम हुआ है। पिछले साल सितंबर क्वार्टर में जो कंपनी को टोटल रेवेन्यू प्राप्त हुआ था वो हुआ था सत्रह सौ एक करोड़ रुपए का, लेकिन अभी जो सितंबर क्वार्टर का रिजल्ट आया है उसमें यह रेवेन्यू हुआ है सिर्फ चौदह सौ बयालीस करोड़ रुपए का, यानी कि तकरीबन दो सौ साठ करोड़ रुपए का गिरावट क्वार्टरली सालाना स्तर पर देखा गया है क्वार्टर के रिजल्ट में। वहीं यदि पिछले क्वार्टर की बात करें, यानी कि क्वार्टर वन में कंपनी की कितनी कमाई हुई थी, तो वो हुआ था सोलह सौ चौरासी करोड़ रुपए का, और यानी कि पिछले क्वार्टर से यदि अभी देखें तो तकरीबन इसमें भी दो सौ बयालीस करोड़ रुपए की गिरावट देखने को मिल रही है। अर्थात सालाना स्तर पर भी और क्वार्टरली स्तर पर भी कंपनी के कमाई में गिरावट हुआ है। और अगर खर्चे की बात करें तो अभी इस क्वार्टर में जो कंपनी ने टोटल खर्च किया है वो किया है तेरह सौ तिरानवे करोड़ रुपए, जबकि पिछले क्वार्टर में यानी कि क्वार्टर वन में जो टोटल खर्च हुआ था कंपनी का वो हुआ था पंद्रह सौ बारह करोड़ रुपए का। तो जाहिर सी बात है पिछले क्वार्टर में कंपनी की कमाई भी ज़्यादा हुई थी तो खर्चा भी ज़्यादा हुआ था। अब साल भर पहले की बात करें, साल भर पहले इसी क्वार्टर में कंपनी ने कितने खर्चे किए थे अपने अलग अलग कार्यों पर, अपने प्रोजेक्ट पर, तो वो खर्चा था तेरह सौ सतासी करोड़ रुपए का, यानी कि ऑलमोस्ट देख सकते हैं सेम ही था इस साल के क्वार्टर के रिजल्ट और पिछले साल के क्वार्टर के रिजल्ट में खर्चा। लेकिन फिर भी सालाना स्तर पर पाँच सात करोड़ के आसपास खर्चा जो बढ़ा है वो महंगाई बढ़ने की वजह से बढ़ा है, और महंगाई धीरे धीरे बढ़ रही है, तो महंगाई बढ़ने की वजह से सेल्स कम हो रहे हैं, सेल्स कम हो रहे हैं तो कंपनी का रेवेन्यू कम हो रहा है, लेकिन खर्चा तो रुकने वाला है नहीं, चाहे महंगाई बढ़े या कमाई हो या नहीं हो। अब यदि प्रॉफिट की बात करें तो इस क्वार्टर में जो कंपनी का टोटल प्रॉफिट हुआ है वो हुआ है सैंतीस करोड़ रुपए, सिर्फ सैंतीस करोड़ रुपए, जबकि यही पिछले क्वार्टर में यानी कि क्वार्टर वन में कंपनी का जो टोटल प्रॉफिट हुआ था वो हुआ था एक सौ उनतीस करोड़ रुपए का। देख सकते हैं तकरीबन कह सकते हैं नब्बे करोड़ के आसपास प्रॉफिट कम हो गया है सिर्फ तीन माह में। वहीं यदि साल भर पहले की बात करें, साल भर पहले क्वार्टर टू के रिजल्ट में कितना प्रॉफिट हुआ था कंपनी को, वो हुआ था दो सौ चौंतीस करोड़ रुपए का, यानी कि सालाना स्तर पर देखें तो तकरीबन दो सौ करोड़ के घाटे में, यानी घाटे में तो नहीं कहें कंपनी अभी प्रॉफिट में है, लेकिन फिर भी कंपेरेटिवली देखें तो दो सौ करोड़ के घाटे में कंपनी अभी चल रही है। प्रॉफिट कम हुआ है तो अर्निंग पर शेयर में भी गिरावट आना स्वाभाविक है।
अभी के क्वार्टर टू के रिजल्ट में जो अर्निंग पर शेयर हो गया है कम होकर वो जीरो पॉइंट सात पैसा रह गया है सिर्फ, जबकि यही पिछले क्वार्टर में जीरो पॉइंट सोलह पैसा था और पिछले साल के सेम क्वार्टर रिजल्ट में ये तकरीबन पचास पैसा के आसपास हुआ करता था। रिजल्ट निराशाजनक आया है, लेकिन मैं एक बार फिर कहता हूँ यह रिजल्ट कंपनी का फ्यूचर डिसाइड नहीं करेगा। कंपनी जिस सेक्टर में काम करती है उस सेगमेंट में यह मार्केट लीडर है। वर्तमान में देखें तो कंपनी पेपर सेक्टर में, केमिकल सेक्टर में और टेक्सटाइल सेक्टर में काम करती है। टेक्सटाइल सेक्टर से कंपनी का मेजर रेवेन्यू प्राप्त होता है। उसके अलावा यह केमिकल और पेपर इंडस्ट्री में भी कार्यरत है, उसमें काम करती है, इसमें भी मार्केट लीडर है। और ये तीनों सेगमेंट का भारत में भविष्य है, फ्यूचर ओरिएंटेड ग्रोथ है इस कंपनी का, इसलिए इसको इग्नोर करके नहीं चला जा सकता, इसमें बने रहना जरूरी है। यदि इन्वेस्टमेंट है तो बेशक समय दीजिए। नए लोगों के लिए बस इतना ही कहना चाहूँगा कि अभी अपॉर्चुनिटी है, शेयर का प्राइस कम है, एक बार क्वार्टर का रिजल्ट अच्छा आ गया तो शेयर में बूम देखने को मिलेगा, प्राइस तेजी से ऊपर जाएगा। तो यदि आप अभी बाई करते हैं तो आपके लिए सुनहरा मौका रहेगा। उम्मीद करता हूँ आप मेरी बातों को समझ पा रहे होंगे, ये अपडेट आपको पसंद आई होगी। मन में कोई भी शंका है, सवाल है तो आप हमसे comment में पूछ सकते हैं। पर्सनली मुझसे जुड़कर बातें करना चाहते हैं तो मुझे Instagram पे फॉलो कर लीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। और यदि आपके पास शेयर बाजार में इन्वेस्टमेंट करने के लिए डीमेट अकाउंट नहीं है तो आप Angel One के साथ अपना फ्री डीमेट अकाउंट ओपन करा सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।